दोस्तों, बात करने वाला हूँ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के बारे में। दोस्तों, आजकल ज्यादातर बाहर की कंपनियां जैसे चीन, जापान, कोरिया, इंग्लैंड, जर्मनी और बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनकी कारें इंडिया में चल रही हैं और वो पूरी तरह से अपनी इंडस्ट्री इंडिया में लगाना चाहते हैं। लेकिन जिस कार कंपनी के बारे में बताने वाला हूँ वो मॉडल आपने इंडिया में बहुत ही कम देखा होगा। इसी तरह से एक Italian luxury car maker Maserati ने भारतीय बाजार में एक और second generation super sports car Maserati granturismo को लॉन्च कर दिया है और ये कार सिर्फ 3.5 सेकंड में 100 kmpl की रफ्तार पकड़ सकती है। दोस्तों, Maserati जो कि एक Italian car company है और इनके भारत में इस वक्त कुल 6 Maserati मॉडल्स बिक्री के लिए उपलब्ध हैं। इनमें 2 सेडान, 2 एसयूवी, एक कूपे और एक कन्वर्टिबल कार है। भारत में Maserati कारों की कीमत की बात करूं तो इंडिया में Maserati कारों की प्राइस 1.15 करोड़ से स्टार्ट होती है, जो कि Ghibli प्राइस है। Ghibli प्राइस मतलब इनके कार रेंज की स्टार्टिंग प्राइस। वहीं भारत में Maserati की सबसे महंगी कार MC 20 है, जो अभी जल्द लॉन्च हुई है, जो 3.65 करोड़ से स्टार्ट होती है। Maserati के लाइनअप में सबसे लेटेस्ट मॉडल ग्रिकेल है, जिसकी कीमत 1.31 से 2.5 करोड़ रुपए है। ये Italian car company सिर्फ अपनी रेसिंग और स्पोर्ट्स कारों के लिए जानी जाती है। इसे 1 दिसंबर 1914 में बोलोग्ना में स्थापित किया गया था। इस कंपनी का हेडक्वार्टर इटली के Modena में स्थित है। दोस्तों, Maserati ने अब तक बहुत सारे कारें बनाई, लेकिन इनके मौजूदा लाइनअप में सिर्फ 6 कार उपलब्ध है, जिसमें Maserati Ghibli, Quattropotre, Maserati MC twenty, Maserati Levante, Maserati Grecale और लास्ट है Maserati granturismo। इतनी कारें बिक्री के लिए मौजूद हैं। दोस्तों, ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग के इतिहास में हम आपको बताएंगे कि Maserati कहां से आई और कंपनी आज किस ऊंचाई पर है और लोगों के लिए इतनी खास क्यों है जिसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। दोस्तों, Maserati की स्थापना दिसंबर 1914 में इटली के बोलोग्ना में तीन भाइयों अल्फियरी, एटोर और अर्नेस्टो Maserati द्वारा की गई थी, जो कि वे रेलकर्मी रोडोल्फो Maserati के बेटे थे। दोस्तों, रेलकर्मी के रूप में काम करने के दौरान ही रोडोल्फो Maserati को स्पीड का अनुभव हुआ और सटीक इंजीनियरिंग के प्रति जुनून पैदा हुआ और ये काम उन्होंने अपने बेटों को सौंप दिया। तो सबसे पहले कंपनी ने स्पार्क प्लग बनाने की शुरुआत की और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान विमान के इंजन के लिए उपकरण भी बनाए। अल्फियरी Maserati ने अन्य वाहन निर्माताओं के लिए रेसिंग कार भी बनाई। इसके बाद वह और उनके दोनों भाइयों ने टीपो 26 नामक पहला Maserati वाहन बनाने का फैसला किया और वो कार बनाकर तैयार भी किया। उसके बाद 1920 के दशक में उनका सबसे प्रसिद्ध वाहन 16 सिलेंडर V4 race car बनाई, जो एक सौ चौवन मील प्रति घंटे की रफ्तार तक दौड़ सकती थी, जो उस समय के लिए आश्चर्यजनक उपलब्धि थी। इसके बाद 1930 के दशक में भाइयों ने रेसिंग कार बनाना जारी रखा, जिसने 1933 और 1934 में 8 सिलेंडर मॉडल के साथ रेस भी जीती। दोस्तों, Maserati का प्रतीक, जिसे रोमन पौराणिक कथाओं में नेपच्यून द्वारा धारण किए गए त्रिशूल के आधार पर बनाया गया, जो कि चौथे भाई द्वारा डिजाइन किया गया था। इसके बाद दोस्तों Maserati भाइयों ने जब कंपनी को एक धनी उद्योगपति को बेच दिया तो उनके पास अपने डिजाइनों में नए नए प्रयोग करने के लिए अधिक रिसोर्सेज हो गए, जिसके बाद कंपनी ने आम जनता के लिए स्पोर्ट्स कारों का निर्माण शुरू किया और 1948 में अपनी Maserati जीटी पेश की। हालांकि Maserati ने सर्किट पर रेस जीतना जारी रखा और उन्नीस सौ सत्तावन में फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स विश्व चैंपियन भी जीती। तो दोस्तों ये थी कंपनी की हिस्ट्री। इसीलिए कहते हैं सक्सेस होने के लिए मेहनत जारी रखना पड़ता है, कोई जल्दी सक्सेस हो जाता है और कोई देर से। दोस्तों Maserati ने अभी तक बहुत सारी रेसिंग कारों को बनाया, लेकिन अभी बिक्री के लिए इनके पास सिर्फ छह कार अवेलेबल है, जो कि सारे कारों के नाम बता चुके हैं और इनकी कारों को अफोर्ड कर पाना हर किसी के बस की बात नहीं है। और आपको जानकारी कैसी लगी, अगर सही लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें।